घर में water Tank लगाने से पहले ये वीडियो देख लेना, नहीं तो आप भी बीमार होते जाओगे, क्योंकि Plastic हमारी बॉडी को इफेक्ट करता है। और अगर आपने ये टैंक लगा दिया तो आप तो बीमार होने वाले हो, आपकी फैमिली भी बीमार हो सकती है। तो आज की वीडियो देख लो, मैं आपको बता दूंगा कंप्लीट कि कौन सा water Tank आपको अपने छत पे लगाना है, 2 layer, 3 layer, 4 layer, ये सब चीज़ें क्या है। या RCC का बनाए, मतलब कंक्रीट का जो टैंक रहता है वो बना ले, या Plastic का लगाएं। अगर Plastic का लगाना है, कौन सा ब्रांड बेस्ट है, कितना खर्चा पड़ेगा, कहाँ उसको रखना है, कौन सा कलर लेना है, कौन सा मटेरियल का वो बना होना चाहिए, हर एक चीज़ इस वीडियो में आपको पता चल जाएगी। सबसे पहले मैं करता हूँ Plastic Tank की बात, जो हम छत पे लगाते हैं या मोस्टली लगाते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा ब्रांड्स आते हैं। आपको मिल जाएगा सिंटेक्स कंपनी का, सुप्रीम का, आशीर्वाद का, प्रिंस का, प्लास्टो का, बैक्टस का, काफ़ी किस्म के आते हैं। लेना कौन सा, कौन सा हमारी सेहत के लिए अच्छा है। देखो, जब भी आपको अपना water Tank चूज़ करना है, अगर उसी में से आप पानी पीने वाले हो, आपके किचन में वो पानी लगने वाला है, तो आपको ध्यान देना पड़ेगा। नहीं तो इवन काफ़ी स्टडीज ये आई हैं कि कैंसर भी होता है इससे, तो आपको ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि छत पे गर्मियों में जब मई जून जुलाई आता है, टेम्परेचर पहुंच जाता है 45 डिग्री से 48 डिग्री। जब इतना ज़्यादा टेम्परेचर हो जाएगा, आपका टैंक गर्म होगा और अंदर जो उसके पानी होगा उसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें बन पाती हैं जो केमिकल आपके बॉडी को ख़राब कर सकता है, क्योंकि यूवी रेज आ रही हैं, कुछ काफ़ी चीज़ें होती हैं। तो आपको हमेशा क्या करना है, आपका जो भी water Tank होगा, एक तो 6 लेयर का टैंक लेना है। अब ये लेयर क्या हो गया, देखो मार्केट में 3 लेयर का, 4 लेयर का, 5 लेयर का, 6 लेयर के टैंक इस समय मिल जाते हैं। 6 लेयर क्या हो गया, उसकी मोटाई हो जाती है, मतलब काफ़ी लेयर जोड़ी जाती हैं। कुछ लेयर ऐसी होंगी जो यूवीज को अंदर पास नहीं करने देंगी, कुछ लेयर ऐसी होंगी जो आपके पानी को थोड़ा बहुत ठंडा रखेंगी, अंदर खराब नहीं करेंगी, एल्गी नहीं लगने देंगी, काफ़ी रस्ट नहीं लगने देगी। ये सब चीज़ें वो लेयर हेल्प करती है। अगर आप मार्केट में लोकल लेने जाते हो तो आपको क्या होता है, उस पर लिख दिया होता है कि इसमें 6 लेयर है, 5 लेयर है, लेकिन उसका जब वेट करते हो, वजन करते हो, तो वो उतना नहीं है। तो आपको हमेशा क्या करना है, मैं बोलूँगा ब्रांडेड की तरफ जाओ। क्यों ब्रांड का मैं बोल रहा हूँ, मैं समझाता हूँ। देखो, ब्रांड का इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो भी वो मटेरियल बनाएंगे, एक तो उनको अपनी ब्रांड वैल्यू कर रखनी है, सही से रखनी है। दूसरा, उसमें वो प्रॉपर से स्पेसिफिकेशन लिखते हैं, क्योंकि काफ़ी गवर्नमेंट एजेंसीज की नज़र होती है उन पर, तो उनको सही से सब चीज़ें करनी पड़ती हैं। लेकिन लोकल मार्केट में हम जाते हैं ना, गवर्नमेंट एजेंसी की कोई है ना ही एस ओ वेरीफाइड है, तो वो आपको मटेरियल दे सकते हैं, तो उसमें दिक्कत आ सकती है। तो आपको क्या करना है, अपने घर के लिए 6 लेयर वाली लेनी है अगर आप नीचे पानी यूज़ करने वाले हो किचन में। और साथ ही साथ वो बनी होनी चाहिए एच डी पी ई, मतलब पॉलीथिलीन जो रहता है Plastic, उससे अगर बनी रहेगी, वो भी कौन सा हाई डेंसिटी वाला। एक आता है एल डी पी ई, वो नहीं, H D P E पॉलीथीन जो पॉलीथीन रहेगा उससे वो आपकी टंकी, water Tank बनी होनी चाहिए और फूड ग्रेड होनी चाहिए। फूड ग्रेड क्या हो गया, ये जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ, H D P E, food grade, virgin plastic, UV shield, ये सब चीज़ें उस टैंक पे लिखी होंगी। अगर कोई ब्रांड होगा उस पर ये सब चीज़ें, उसके साथ एक स्पेसिफिकेशन आती है कि इस टैंक में ये ये चीज़ें हैं। तो आपको अपने टैंक में क्या देखना है, वो एच डी पी ई होना चाहिए, दूसरा वर्जिन प्लास्टिक से बना होना चाहिए, यूवी शील्ड वो होना चाहिए और फूड ग्रेड मटेरियल से वो बना होना चाहिए। तो अगर ये सब चीज़ें आपको एक टैंक में दिख जाती हैं, वो टैंक आप अपने अपने छत पे यूज़ करते हो तो आप उस पानी को पी सकते हो, भले जून में जुलाई में कभी भी यूज़ करो, भले वो जितना मर्जी ठंडा हो जाएगा, भले जितना मर्जी मौसम बाहर गर्म होगा, तो आपका पानी अच्छा रहेगा, उसको यूज़ कर सकते हो। और सिक्स लेयर वाली अगर लोगे तो जैसे गर्मियों में पानी हमारा क्या होता है, बाहर टेम्परेचर अड़तालीस डिग्री हुआ, हमारा पानी भी गर्म होने लग पड़ता है। तो अगर जितना पानी अंदर गर्म होगा तो ख़राब होने के चांसेस हो जाते हैं पानी के। तो अगर सिक्स लेयर लोगे तो पानी काफ़ी ज़्यादा गर्म नहीं होता है। तो ये चीज़ ध्यान दे के देना, मतलब किसी भी कंपनी का आप उठा लो, ये पांच छः चीज़ें देख लोगे तो आप एक अच्छा टैंक अपने घर में ले आओगे। एक चीज़ ये होगी। दूसरा, जब भी आपको टैंक लेना है वो कैपेसिटी चेक कर लेना है। कैपेसिटी क्यों चेक करनी है, देखो एक आदमी दिन का 135 लीटर पानी यूज़ करता है अपने लिए, ठीक है, 135 लीटर पकड़ के लेते हैं, फ्लश कर रहा है, पी रहा है या धो रहा है, जो भी कर रहा है, ठीक है। अगर आपके घर में है छः आदमी तो सिक्स इंटू एक सौ पैंतीस आप कर दोगे तो आपको मिल जाएगा आपको कितने लीटर का चाहिए। साथ में ये आप चार्ट भी देख रहे हो जिसमें पूरा लिखा है कि छः मेंबर की फैमिली है या सात मेंबर की फैमिली है, तो हज़ार लीटर या दो हज़ार लीटर जितना भी चाहिए वो आप इसके अकॉर्डिंग ले सकते हो। लेकिन एक चीज़ दिक्कत क्या कर होती है, लोग क्या करते हैं दो हज़ार लीटर या तीन हज़ार लीटर का टैंक ले लेते हैं और अपने छत पर जब वो रखते हैं एक जगह रख देते हैं और थोड़े टाइम बाद वहाँ उस एरिया में क्रैक्स आ सकते हैं। तो आपको हमेशा क्या करना है, अपनी स्लैब का देख लेना है कि कौन सा वीक सेक्शन है। वीक सेक्शन कौन सा हो गया, कुछ लोग सोचेंगे कि जो बीम होता है हमारा, बीम के ऊपर अगर हम जो टैंक है वो रख देंगे तो क्या होगा, वो थोड़े टाइम बाद वो भी टूट सकता है, कॉलम पे रख देंगे वो भी टूट सकता है। तो हमेशा ऐसी जगह रखो जहां कॉलम बीम वगैरह सब जुड़े हुए हैं, मतलब जंक्शन है आपका वो, ठीक है। जंक्शन के एरिया में रखोगे तो आपका मतलब क्रैक आने का, क्रीप आने का चांसेस कम हो जाते हैं। और पॉसिबल करो कि आपकी जो टैंक अगर तीन हज़ार लीटर का आपका लग रहा है तो एक दो हज़ार का ले लो, एक हज़ार लीटर का ले लो, तो ऐसे रखोगे। दो हज़ार लीटर का आप अपने छत पे लगा सकते हो, लेकिन जंक्शन ढूंढना जहां बीम कॉलम वगैरह सब मिल रहे हैं वहां रखो तो ईजी होगा। ये चीज़ भी थोड़ा ध्यान रखनी है जब भी आपको टैंक अपना छत पे लगाना है। अगली चीज़ आपको क्या करनी है, आपको हमेशा वाइट कलर रखना है। वाइट कलर रखोगे तो हीट एब्जॉर्ब कम करता है, तो आपका जो अंदर का पानी होगा वो गर्म कम होगा। लोग क्या करते हैं, ब्लैक टंकी लेते हैं, वो सबसे बड़ी गलती होती है। ब्लैक कलर की टंकी ली तो आपका पानी ख़राब होना ही होना है। और लोकल ब्रांड कभी भी यूज़ मत करो अगर पीने वाला पानी यूज़ करना है। लोकल ब्रांड वही यूज़ करो जो आप अपने टॉयलेट में, बाथरूम में यूज़ कर रहे हो पानी, वहाँ पे लोकल ब्रांड का ले लो, चार पाँच हज़ार रुपये की टंकी हज़ार लीटर की मिल जाएगी। लेकिन अगर आप एक अच्छी लेयर, मतलब सिक्स लेयर या फाइव लेयर की टंकी लेने जाते हो किसी भी ब्रांड की, वो आपको छः रुपये से दस रुपये पर लीटर के हिसाब से मिल जाएगी। अगर हम बात करते हैं, अगर हज़ार लेयर की टंकी हम लेते हैं पाँच या छः लेयर की, एक आइडिया मैं आपको दे रहा हूँ, छः से सात हज़ार रुपये में आपको मिल जाएगी, मतलब छः से सात हज़ार रुपये से स्टार्ट हो जाती है। वही लोकल आपको हज़ार दो हज़ार रुपया सस्ती मिल जाएगी। तो ये चीज़ है, आइडिया में एक्यूरेट रेट क्यों नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि आपके एरिया में रेट आगे पीछे होंगे पाँच सौ हज़ार, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। ये चीज़ क्लियर होगी आपको। अगली चीज़ आपको क्या करनी है, आप चाहते हो कि अपनी फैमिली की हेल्थ से कॉम्प्रोमाइज़ करना ही नहीं है, बजट का भी कोई इशू नहीं है, तो एसएस के जो टैंक आते हैं काफ़ी कॉस्टली होते हैं, ये मैं पहले बता दूं आपको। जो एसएस के टैंक होते हैं वो बेस्ट होते हैं, क्यों? क्योंकि उनमें अगर पानी बाई चांस गर्म भी होता है तो उस पानी को ख़राब नहीं होगा वो, मतलब जैसे Plastic अगर ज़्यादा गर्म हो गया, उसमें मटेरियल पड़ा होगा तो वो ख़राब होने लग पड़ता है, लेकिन उसमें टैंक में वो खराबी देखने को नहीं मिलेगी। हेल्थ से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा अगर आप एसएस के टैंक यूज़ करते हो, लेकिन कॉस्टली बड़े ज़्यादा हो जाते हैं। फिर ऑप्शन आता है हमारे पास जो हम आरसीसी का टैंक बनाते हैं या ब्रिक वर्क का टैंक बनाते हैं। कुछ लोग छत पे बना देते हैं, कुछ लोग नीचे बना देते हैं, उसको आप बना सकते हो। उसमें ये है आपकी हेल्थ को कोई इशू नहीं होगा, क्योंकि बीच बीच में आप सफाई भी कर दोगे और मतलब हीट ठंडा होने से गर्म होने से पानी को कोई इफेक्ट नहीं हो रहा। जैसे Plastic में क्या होता, गर्म होने से इफेक्ट पड़ सकता था थोड़ा बहुत अगर लोकल कंपनी का लेंगे, लेकिन इसमें क्या होता है आरसीसी वाला, ये आपको खर्चा पड़ जाता है बीस रुपये से पच्चीस रुपये पर लीटर बनाने का, लेबर भी आ गया, मटेरियल भी आ गया, मतलब हज़ार लीटर का अगर टैंक बनाते हो तो पच्चीस बीस पच्चीस हज़ार रुपया खर्चा आ जाता है बनाने का। वही अगर हम दूसरा लेते हैं Plastic का हज़ार लीटर का, वो हमें सात हज़ार आठ हज़ार रुपये में मिल जाएगा। और ये भी नहीं है, इसका ये होगा कि एक जगह फिक्स रहेगा, लीकेज के अलग चांसेस रहेंगे, लीकेज इसकी रुकती भी नहीं है, जब लीकेज शुरू हो जाएगी तो वो दिक्कत भी रहेगी। उसका क्या होगा, अगर बाई चांस लीकेज भी होता है तो उसको आप दूसरा रिप्लेस कर सकते हो या दूसरा ले आ सकते हो, दूसरी जगह उठा के उसको रख भी सकते हो। और साथ ही साथ एक चीज़ कहूँगा, जब भी खर्चा कर रहे हो water Tank लेने का, Plastic का, किसी भी कंपनी का लो, उनकी वारंटी गारंटी मत ज़रूर लो, मस्ट लो। हम लोग क्या करते हैं, ब्रांड पे चले भी जाते हैं, खर्चा भी कर लिया सात हज़ार से दस हज़ार या बारह हज़ार रुपया, और गारंटी और वारंटी नहीं ली, बस उसको दुकानदार ने दस साल की वारंटी आती है, इसका गारंटी आती है, लेकिन जब वो ख़राब हो जाएगा, आपने वारंटी गारंटी कहीं लिखवाई नहीं होगी, तो जब वो जाओगे कोई नहीं देगा आपको टैंक रिप्लेस करके, आपको लिखवानी है तभी आपको दस साल बाद रिप्लेस हो पाएगा, नहीं तो बोलने पे कुछ नहीं होगा कि आपने टंकी ले ली है जी, आपकी कंपनी की है, आपकी कंपनी की है, आपने कब ली है, क्या है, वो आपके पास कोई डेटा नहीं होगा, तो आपको कोई रिप्लेस करके नहीं देगा। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखना। और साथ ही साथ क्या करते हैं हम लोग, जो टैंक होता है वो जहाँ तो हम स्टील का फ्रेम बनाते हैं उस पर रख देते हैं, एमएस का, सॉरी आयरन का, तो वो भी गर्म होता है, नीचे से और Plastic हमारा गर्म हो जाएगा। तो आजकल क्या हो गया, इको बेस आते हैं, जो नीचे इसका प्लेटफॉर्म आता है, वो भी किसका होता है, एचडीपी या एलडीपी उससे Plastic से बना होता है, उसको रखेंगे तो आपकी जो नीचे से स्लैब गर्म होगी या सरिया गर्म होगा तो आपका टैंक वो हीट लेता है ना, वो हीट वो नहीं लेगा। तो ये लगा दो, हज़ार पंद्रह सौ रुपये एक्स्ट्रा खर्चा होता है इस पर लेकिन इससे क्या होता है, आपकी वेंटिलेशन रहती है नीचे आपकी आ, इसकी टैंक की, और सेफ़ भी रहता है, गर्म भी नहीं होता है, और फ्यूचर थोड़ा मतलब अच्छा हो जाता है, ठीक है। तो इसको भी ऐड कर सकते हो अपने में। तो मेरे ख्याल में आपको सब आइडिया मिल गया होगा कि आरसीसी का लगाएँ या कौन सी कंपनी का लें, ये सब चीज़ें होती है। और साथ में एक टिप मैं आपको दे दूं, जब भी मतलब आप लोकल कंपनी का लेने जाओ, जैसे सिक्स लेयर उन्होंने लिखा हुआ है, सिक्स लेयर है, सब चीज़ें लिखी हुई है, तो वेट देख लेना एक बार। तो मेरे ख्याल में तीस के जी से ज़्यादा ही वेट होना चाहिए सिक्स लेयर वाली का, अगर हज़ार लीटर का टैंक है वो। तो ये चीज़ें भी होती हैं। तो मेरे ख्याल में आइडिया लग गया होगा। अगर आइडिया नहीं लगा है कमेंट करो, मैं फिर से वीडियो ले आऊँगा। और Consultation चाहती हो अगर कोई भी थोड़ी सी मतलब कुछ भी आपको डाउट है आपकी घर की कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड, थोड़ी सी फीस रखी है दो सौ रुपया पर कॉल के हिसाब से है, कोई भी डाउट क्लियर कर सकते हो, उसका डिटेल भी डिस्क्रिप्शन में रहेगा।